तो एसएससी की तरफ से जो जीडी कांस्टेबल का आप लोग का भर्ती आता है उसका जो आप लोग का एग्जाम शेड्यूल है वो यहाँ पे एसएससी की तरफ से जारी कर दिया गया है। अभी यहाँ पे दोस्तों जो है कल आप लोग का एग्जाम शेड्यूल यहाँ पे जारी किया गया है और यहाँ पे देख पाओगे आप लोग का जो पूरा जानकारी दिया गया है कि कब कब आप लोग का जो एग्जाम है वो यहाँ पे होने वाला है। अभी दोस्तों इसका जो आवेदन है वो यहाँ पे होना बाकी है, जल्द जो है इसका आवेदन शुरू होने वाला है और आवेदन से पहले आप लोग का जो एग्जामिनेशन का डेट है वो यहाँ पे घोषित हो चुका है। यहाँ पे देखिए छब्बीस तारीख को आप लोग का जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे जारी किया गया है, यानी कि कल आप लोग का जो नोटिस है वो एसएससी की वेबसाइट पर यहाँ पे जारी किया गया है। तो सबसे पहले मैं जो है आप लोग को एग्जामिनेशन के बारे में जानकारी देता हूँ। हालांकि दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि जीडी का भर्ती इसलिए खास होता है क्योंकि यहाँ पे जो आप लोग का योग्यता होता है वो सिर्फ जो है दसवीं पास, यानी कि अगर आप जो है सीआईएसएफ में जाना चाहते हैं, सीआरपीएफ में जाना चाहते हैं और अगर आप दसवीं पास हैं तो आप जो है जीडी भर्ती में आवेदन कर सकते हैं जो एसएससी की तरफ से निकाला जाता है। और इसीलिए बहुत सारे छात्र हैं जो कि यहाँ पे जीडी भर्ती का इंतजार करते रहते हैं और हर साल जो है लगभग चालीस हजार, पचास हजार, तीस हजार इस तरीके से जो पद है वहाँ पे आता है, यानी कि बहुत ही बड़ी संख्या में जो आप लोग का पद है वो यहाँ पे आता रहता है। तो इसीलिए जो है इस बहाली का जो इंतजार है वो बहुत सारे छात्र यहाँ पे करते रहते हैं। तो आप लोग का इंतजार यहाँ पे खत्म होने वाला है, जल्द आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे शुरू होने वाला है और एग्जामिनेशन का जो डेट है वो भी आप लोग यहाँ पे जारी कर दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि नेम ऑफ द एग्जामिनेशन यानी कौन कौन सा एग्जाम होने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग का कांस्टेबल बताया गया है, उसके बाद यहाँ पे male female in Delhi police 2023 and constable GD in CRPF SSF और rifleman GD in Assam rifle and AFSPA in narcotics control bureau examination 2024। तो ये सब जो आप लोग का एग्जाम होने वाला है, जो दिल्ली पुलिस वाला आप लोग का एग्जाम है, राइफलमैन जीडी असम राइफल कहाँ पे जो बहाली है वो सब का आप लोग का जो एग्जाम होने वाला है वो चौदह नवंबर से आप लोग यहाँ पे शुरू हो जाएगा। और जो एग्जाम है वो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, बीस, इक्कीस इस तरीके से करके आप लोग का एग्जाम होने वाला है और दिसंबर 2023 तक आप लोग का जो एग्जाम है वो यहाँ पे लिया जाएगा। तो ये जो है सबसे पहला आप लोग का बहाली है जिसके लिए कि आप लोग का आवेदन हो चुका है और इसका जो आप लोग का एडमिट कार्ड है वो जल्द यहाँ पे जारी होने वाला है। तो इसका जो एग्जाम डेट है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अब सेकंड यहाँ पे देखिए आप लोग का जो बहाली है वो आप लोग का कांस्टेबल जीडी का पद है, जिसमें कि आप लोग का CAPF, SSF, rifleman GD in Assam rifle and AFSPA in narcotics control bureau examination 2024। तो इसका जो आप लोग का एग्जाम होने वाला है 20 फरवरी से आप लोग का जो एग्जाम है वहां पे शुरू होने वाला है और मार्च 2024 तक आप लोग का जो एग्जाम है वहां पे चलने वाला है। 20, 21, 22, 23, 24 और 26 को आप लोग का जो एग्जाम है वहां पे होने वाला है। फिर यहाँ पे आप लोग का मार्च में भी एग्जाम होने वाला है, तो उसके बारे में भी आप लोग का जानकारी दिया गया है। तो आप लोग का जो एसएससी का जीडी भर्ती आएगा उसका जो एग्जाम है वो फरवरी और मार्च महीने में यहाँ पे होने वाला है। तो जल्द आप लोग का जो आवेदन प्रक्रिया वहां पे शुरू होने वाला है। हालांकि इससे पहले जो है एसएससी की तरफ से आप लोग का ऑफिशियल जो एग्जामिनेशन का कैलेंडर है वहां पे जारी किया गया था कि कब कौन सा एग्जाम यहाँ पे होने वाला है, किसकी भर्ती कब आने वाली है, कब आप लोग का एडवर्टाइजमेंट आएगा, कब आप लोग का आवेदन होगा। तो इसमें देखिए आप थोड़ा सा नीचे आइएगा तो यहाँ पे जीडी कांस्टेबल का जो यहाँ पे बहाली है उसके बारे में आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया गया। देखिए बाईस नंबर वाला जो पॉइंट है इसमें कांस्टेबल जीडी के बारे में जानकारी दिया गया कि इसका जो बहाली है वो 24 नवंबर तक यहाँ पे आने वाला है और 28 दिसंबर तक आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है। तो आप लोग का 24 नवंबर को यहाँ पे जो बहाली है वहाँ पे आ जाएगा, इसका एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा और इसका जो आवेदन है वहाँ पे शुरू हो जाएगा। तो जल्द आप लोग का जो बहाली प्रक्रिया है वहाँ पे शुरू होने वाला है और इसका जो एग्जामिनेशन का डेट है वो भी आप लोग का आ चुका है। अब बात करते हैं कि यहाँ पे जो जीडी भर्ती होता है ये भर्ती होता किस तरीके से है, इसमें क्या क्या पद आप लोग का रहता है और क्या आप लोग का क्वालिफिकेशन होता है, थोड़ा सा आप इसको भी समझ लीजिएगा जिससे कि आप लोग को और जानकारी मिल जाएगा। तो मेरे पास जो पुराना जो आप लोग का अगले साल यहाँ पे जीडी भर्ती आया था उसका यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है वहाँ पे पड़ा हुआ है। आप थोड़ा सा नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जो जानकारी दिया गया है कि इसमें कौन कौन सा पद होता है। जो अगले साल यहाँ पे बहाली आया था उसमें जो चौबीस हजार के आसपास जो यहाँ पे पद था वो आप लोग का रखा गया था और इस बार जो पचास हजार के आसपास जो पद है वहाँ पे होने वाला है या फिर उससे भी ज्यादा आप लोग का पद हो सकता है। और यहाँ पे जो आप लोग का पोस्ट होता है दोस्तों वो आप यहाँ पे देख लीजिए कि इसमें जो है बीएसएफ का पोस्ट होता है, सीआईएसएफ का पोस्ट होता है, सीआरपीएफ का पोस्ट होता है, एसएसबी कहाँ पे पोस्ट होता है, आईटीबीपी यहाँ पे होते हैं, एआर यानी कि असम राइफल्स कहाँ पे बहाली होता है, एसएसएफ कहाँ पे बहाली होता है और उसके बाद यहाँ पे जो है एक एनसीबी का भी जो इसमें पोस्ट है वो आप लोग यहाँ पे रखा जाता है। तो इन सभी पदों पे जो आप लोग का बहाली है वहाँ पे होता है। अगर आप इनमें से किसी भी पद पे जाना चाहते हैं, अगर आप इनमें से किसी भी पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप जो है जीडी भर्ती का इंतजार जरूर कर रहे होंगे और जीडी भर्ती में ही ये सब आप लोग का जो पद है वहाँ पे आने वाला है। इसमें जो आप लोग का क्वालिफिकेशन होता है वो भी मैं आप लोग को दिखाता हूँ, थोड़ा सा आप नीचे आइएगा। यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है उसके बारे में भी आप लोग का जानकारी दिया गया। देखिए यहाँ पे जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताया गया है। तो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन होता है दोस्तों वो सिर्फ जो है मेट्रिकुलेशन, यानी कि अगर आप टेंथ पास हैं तो आप जो है इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इसलिए जो है बहुत सारे छात्र यहाँ पे इंतजार करते रहते हैं जो दसवीं पास कर लेते हैं और जीडी बहाली का यहाँ पे इंतजार करते रहते हैं, उसका तैयारी करते हैं। तो आप लोग जो है तैयारी में लग जाइए, आप लोग का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, आप लोग का एग्जाम डेट भी यहाँ पे जारी हो चुका है और जो आप लोग का आवेदन है वो चौबीस नवंबर से यहाँ पे शुरू कर दिया जाएगा। ये आप लोग यहाँ पे जानकारी निकल के आ रही है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।